नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत Genius Chalk पे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे cognizant कंपनी के क्वांट पेपर वन की। तो चलिए शुरू करते हैं। एक क्लास में फोर्टी स्टूडेंट्स हैं और जिनमें से फोर्टीन वो हैं जो मैथ्स लेकर बैठे हैं, ट्वेंटी नाइन वो हैं जो कंप्यूटर लेकर बैठे हैं। आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है अगर कोई स्टूडेंट को चूज किया जाए और वो सिर्फ कंप्यूटर क्लास लेकर बैठा है। तो देखिए क्या करेंगे, फोर्टी स्टूडेंट्स हैं तो यहाँ पे देखिए अगर इसको हम वेन डायग्राम से सॉल्व करेंगे, वेन डायग्राम मेथड कहता है कि आप पहले सर्कल बना लीजिए, अगर आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी है तो आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास मैथ्स है, यहाँ पे कंप्यूटर्स है। मैथ्स के सभी बच्चे हमारे पास में हैं फोर्टीन और ट्वेंटी नाइन बच्चे ऐसे हैं जो कंप्यूटर्स के हैं। अब आप जानते हैं कि इन दोनों को अगर टोटल करें फोर्टीन और ट्वेंटी नाइन तो ये आएगा फोर्टी थ्री। लेकिन यहाँ पे अगर आप काउंट करें तो ये जो पूरा बॉक्स है हमारे पास, ये जो पूरा ग्रुप है, ये हमारे पास में फोर्टी स्टूडेंट्स का ही है, ठीक है। तो यानी कि ये पूरा फोर्टी है और ये कैसे हो सकता है कि ये सभी फोर्टी हैं और यहाँ ये फोर्टी थ्री आ रहे हैं, तो इसका मतलब तीन स्टूडेंट ऐसे होंगे जो दोनों पढ़ते होंगे, ठीक है। इसका मतलब टोटल मैथ्स वाले फोर्टीन हैं तो ओनली मैथ्स वाले हो गए थर्टीन, यानी अगर हम लिखें तो मैथ्स ओनली थर्टीन हो गए और ऐसे ही कंप्यूटर ओनली भी हो गए ट्वेंटी सिक्स। अब ये पूछ रहे हैं कि प्रोबेबिलिटी बताइए अगर स्टूडेंट हमने चूज़ किया और वो कंप्यूटर क्लास लेता है तो कंप्यूटर क्लास वाले हमारे पास कितने हैं, ट्वेंटी सिक्स हैं। और कंप्यूटर क्लास सिर्फ कंप्यूटर क्लास ओनली की बात हो रही है, दोनों की बात नहीं हो रही है। और टोटल कितने हैं, फोर्टी। और आप परसेंटेज निकालने के लिए क्या करते हैं, इंटू हंड्रेड कर देते हैं, तो बस ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये टू, ये फाइव, ट्वेंटी टू ज़ा ट्वेंटी फाइव ज़ा, तो थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव दोस्तों हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो बेसिक अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन था, सिर्फ आपको ओनली को समझना था यहाँ पर कि अगर टोटल ये इन सभी को अगर कहा जा रहा है कि ये फोर्टी हैं, अगर इस सभी फोर्टी हैं तो ये फोर्टी थ्री नहीं हो सकते हैं। इसका मतलब तीन लोग ऐसे हैं जो दोनों करते हैं, तो उनको उन तीन लोगों को हमने बीच में रख दिया और बाकी ओनली को हमने काउंट कर लिया, तो ये हमारा आंसर आ गया सिक्सटी फाइव परसेंट। टू डाइसेस इनको फेंका जाता है और प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि उन दोनों डाइस में जो सम हो या तो वो फोर से डिविजिबल हो या सिक्स से डिविजिबल हो। आप जानते हैं डाइस में टोटल केसेस निकालने का जो वे है वो है सिक्स की पावर एन, जहाँ पर एन होता है नंबर ऑफ डाइसेस या जितनी बार आप डाइसेस को रोल करेंगे, ठीक है, number of times a dice is rolled या नंबर ऑफ डाइसेस रोल्ड। तो यहाँ पर दो डाइसेस हैं तो टोटल केसेस हो जाएंगे हमारे पास थर्टी सिक्स, दो की है आपका सिक्स का स्क्वायर। अब आगे अगर देखें अगर ये टोटल केस हमारे पास थर्टी सिक्स हो जाते हैं तो फोर और सिक्स को बनाने की कोशिश करते हैं। तो आप जानते हैं सैम्पल स्पेस सभी नंबर्स की होती है, लाइक वन वन से लेके वन टू, फिर वन सिक्स, और इसके बाद यहाँ पे लास्ट में आएगा सिक्स सिक्स, यहाँ पर six one, six two, six three, इस तरह से। तो यहाँ पे डिविजिबल बाय फोर और डिविजिबल बाय सिक्स, तो इसका मतलब ये है कि divisible by four, divisible by four का मतलब है वन, और अगर हम थ्री ले लें तो इन दोनों का सम बनेगा फोर, जो कि डिविजिबल बाय फोर है। अगर हम सिक्स से चाहते हैं तो वन और फाइव लेना पड़ेगा, तो वन और फाइव का सम होता है सिक्स, तो ये आपका कैंसिल हो जाएगा। वन और सिक्स बनेगा नहीं, वन और फोर बन, नहीं बनेगा, वन और टू भी नहीं बनेगा, और वन और वन भी नहीं बनेगा। तो वन के केस में यही बनेंगे। आगे अगर टू की बात करें तो टू के साथ एक टू होना चाहिए तभी सम फोर होगा, या टू के साथ फोर होना चाहिए तो सम सिक्स होगा। टू और सिक्स एक और हो सकता है जिसमें कि सम एट है, ये एक पॉसिबल केस हमारा हो सकता है। तो ये हम फेवरेबल केसेस यहाँ पर निकाल रहे हैं क्योंकि टोटल केसेस तो हमें पता ही है, दैट इज सिक्स का स्क्वायर। अब आगे देखें, अगर थ्री की बात करें तो थ्री वन ये होता है फोर, ये डिविजिबल हो जाएगा, थ्री थ्री सिक्स होता है, और यहाँ पर थ्री फाइव एट होता है। इसके बाद थ्री सिक्स नाइन तो वो नहीं लेंगे, तो थ्री में ये तीन केस बन जाएंगे। फोर की बात करें तो फोर के साथ में टू हो जाएगा, ये सिक्स बन गया। फोर के साथ अगर दोनों फोर होंगे तो एट, तो ये फोर से चला जाएगा, और फोर फाइव नाइन हो जाएगा, फोर सिक्स टेन हो जाएगा, ये नहीं ले सकते। फाइव की बात करें तो फाइव वन ये हमारा सम सिक्स हो गया, और फाइव थ्री हमारा सम एट हो गया, फाइव फाइव टेन हो जाएगा, फाइव फोर नाइन हो जाएगा, नहीं लेंगे। फाइव सिक्स इलेवन हो जाएगा, ऑब्वियसली नहीं लेंगे। सिक्स की बात करें तो सिक्स और टू ये एट हो जाएगा, सिक्स और थ्री नाइन हो जाएगा, नहीं ले सकते। सिक्स और फोर टेन हो जाएगा, डिवाइड नहीं होता फोर से। सिक्स और सिक्स जो है आपका ट्वेल्व हो जाएगा। इसके अलावा और कोई केस हमें नहीं मिलेगा। तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस और चार चौदह, यानी कि टोटल आपके पास फोर्टीन केसेस ऐसे बने जो फेवरेबल हैं, और टोटल केसेस होते हैं थर्टी सिक्स। तो ये जो आंसर होगा आपका वो हो जाएगा seven by eighteen, that is option B. तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन था। इसके बाद एक फ्यूल डीलर है जो दो ब्रांड्स को मिक्स करता है और जिनकी कॉस्ट का रेशो है आपके पास टू इस टू थ्री। बहुत ध्यान से देखें, कॉस्ट का रेशो दिया हुआ है। एक सोल्यूशन है उसके अंदर थर्टी परसेंट ब्रांड ए है, रिमेनिंग का पता नहीं, लेकिन प्रॉफिट अगर दोनों को मिला के बेचा जाएगा तो टू नाइन्टी सेवन का प्रॉफिट होगा, जिसमें कि प्रॉफिट की परसेंटेज टेन परसेंट की होगी। और आपको बताना है what is the cost of brand B, brand B का कॉस्ट कितना है। तो दोस्तों इसको हम एलिगेशन मेथड से करेंगे। अगर आप पूरा वीडियो देखना चाहते हैं एलिगेशन पे तो हमने पूरा एक सेवन क्लासेस ली हुई हैं, तो आप वो देख सकते हैं, आपको पूरा एलिगेशन समझ में आ जाएगा।
यहाँ पर मैं आपको आई बटन भी यहाँ पर दे दूंगा, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा। तो चलिए इसको देखते हैं कैसे करेंगे। टू और थ्री, ये हमारे पास, तो एलिगेशन क्या होता है कि एक मेथड होता है जिसमें हम दो चीज़ें यहाँ पर लिखते हैं, फिर उनका एवरेज यहाँ पर लिखते हैं और यहाँ पर क्या लिखते हैं, उनका क्वांटिटी रेशो। तो यहाँ पे देखिए रेशो दिया हुआ है कॉस्ट प्राइस का, जो कि है टू और थ्री। तो लिखने के लिए मान लेते हैं ये है टू एक्स और ये है थ्री एक्स, दो कैटेगरीज की ब्रांड है, ब्रांड ए ब्रांड बी। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि थर्टी परसेंट जो है वो ब्रांड ए है, ठीक है। थर्टी परसेंट अगर ब्रांड ए है तो भाई सेवेंटी परसेंट ब्रांड बी होगी, यानी इनका रेशियो हो गया थर्टी इज टू सेवन का, ठीक है। इसके बाद हमें यहाँ पर ये समझना है कि यहाँ पे जो टू नाइन्टी सेवन है इसका क्या यूज़ है। तो टू नाइन्टी सेवन आपका क्या है, आपका सेलिंग प्राइस है, पर हमें यहाँ कॉस्ट प्राइस चाहिए। तो सेलिंग प्राइस देखिए, अगर आप कॉस्ट प्राइस निकालना चाहते हैं दोनों ब्रांड्स के मिक्सचर का, तो कॉस्ट प्राइस क्या होता है, जो आपका सेलिंग प्राइस होता है। तो मैं यहाँ पे पहले फॉर्मूला लिख देता हूँ, फिर आप इसको समझ लीजिएगा। Hundred upon hundred plus minus gain percent into selling price of mixture. अगर हमें मिक्सचर का, देखिए ये कॉस्ट प्राइस है, ये कॉस्ट प्राइस है, तो यहाँ पर भी कॉस्ट प्राइस रहना चाहिए, यहाँ सेलिंग प्राइस नहीं रहेगा। तो अगर ये नहीं रहेगा तो यहाँ पे क्या आएगा, हंड्रेड, और ये टेन परसेंट का प्रॉफिट है तो hundred plus ten, selling price of mixture है हमारे पास टू नाइन्टी सेवन। तो इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो आपको समझ आएगा कि ये twenty seven into ten two seventy, तो यहाँ पर आ जाएगा दोस्तों टू सेवेंटी। तो इसको आप या तो इस वे से कर सकते हो या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो, या तो आपने फॉर्मूले से कर लिया या आपको लॉजिकली ये चीज़ बड़ी क्लियर है कि भाई टेन परसेंट का प्रॉफिट का मतलब होता है एक सौ दस परसेंट, यानी कि टू नाइन्टी सेवन ये एक सौ दस परसेंट की वैल्यू है कॉस्ट प्राइस की, है ना, किसकी, कॉस्ट प्राइस के मिक्सचर की। तो एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, two ninety seven by one one zero. और आपको पूरा कॉस्ट प्राइस ऑफ मिक्सचर चाहिए तो आपको हंड्रेड परसेंट चाहिए। ये भी बात वही है, पहले हमने इसको ऐसे लिख दिया था कि hundred upon hundred and ten into two ninety seven. तो ये भी अगर आप सॉल्व करोगे तो ये जीरो जीरो कट जाएगा, ये आएगा ट्वेंटी सेवन इंटू टेन, तो ये भी आपके पास टू सेवेंटी आ जाएगा। तो लॉजिकली अगर आप स्ट्रांग हो तो भी कर सकते हो कि two ninety seven hundred and ten percent की वैल्यू है तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू क्या होगी, या फिर आप डायरेक्ट कर सकते हो। तो भाई यहाँ पे हमारे पास टू नाइन्टी सेवन आ गया, ये टेन परसेंट आ गया। अब देखिए तो टू एक्स और थ्री एक्स ये हमारे पास दो वैरायटीज हो गई, इनका ओवरऑल टू सेवेंटी है और यहाँ पे जो रेशियो था आपको याद होगा थर्टी ये था तो ये सेवेंटी था, ठीक है। अब ध्यान से समझेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या है कि अब इसके बाद में हमारे पास ये थ्री टू सेवन है, तो इसका क्या रूल होता है, देखिए एक्चुअली कंबाइंड एवरेज होता है। तो अगर आप थोड़ा देखेंगे तो इन दोनों को कम मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे, दैट इज ये होता है आपका एवरेज नंबर वन, ये होता है एवरेज नंबर टू, ये होता है नंबर क्वांटिटी वाइज नंबर वन और नंबर टू। तो ये होता है कंबाइन एवरेज। तो कंबाइन एवरेज जो होता है ना, उसका फॉर्मूला जो है, काफ़ी बार हम एवरेज में भी ये डिस्कस कर चुके हैं अभी हाल ही के सेशंस में, N A N one A one plus N two A two upon N one plus N two. तो आप इससे से भी जा, जा सकते हो या ऑप्शन से भी कर सकते हो। तो अगर यहाँ पे थोड़ा सॉल्व करेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि ये जो है एन वन यहाँ पे कितना है, थ्री, सो ये थ्री है और ए वन है टू एक्स, एन टू है आपके पास में सेवन और ए टू है ये थ्री एक्स। ए मतलब एवरेज, एन मतलब नंबर। ये है क्या, देखिए ये सम है। अगर सिर्फ इनके सम की बात करें तो एवरेज इंटू नंबर हो जाएगा, तो इसको एस वन बोलेंगे, और इनके सम की बात करें, ये एस वन था तो ये हो जाएगा एस टू, है ना, N two into A two. तो वही कर रहे हैं, तो सेवन इंटू थ्री एक्स और टोटल में नंबर है तो ये टेन है और यहाँ पे वैल्यू है टू सेवेंटी। इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई करके, तो ये सिक्स एक्स और ये ट्वेंटी वन, तो ये बन जाएगा दोस्तों ट्वेंटी सेवन एक्स। ये टेन टू सेवेंटी से मल्टीप्लाई होके बन जाएगा ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, तो एक्स की जो वैल्यू है वो हंड्रेड आ जाएगी। अब पूछा क्या है, इन्होंने पूछा है कि जो आंसर है वो थ्री एक्स का क्या है, जो सेकंड वाला ब्रांड है उसका कॉस्ट क्या है। तो भाई अगर x की वैल्यू हंड्रेड आती है तो थ्री एक्स की वैल्यू क्या होगी, थ्री इंटू हंड्रेड, जो कि हो जाएगी दोस्तों option A, that is three hundred. तो थ्री हंड्रेड इस क्वेश्चन का आंसर है। कंबाइंड एवरेज से हमने इसको सॉल्व किया है। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन आपका मेंसुरेशन से है। A rectangular carpet has an area of 120। एक कारपेट है रेक्टेंगुलर, उसका एरिया आपको दिया हुआ है। तो मान लीजिए ये रेक्टेंगुलर कारपेट है, इसका एरिया दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है 120। और आप जानते हैं रेक्टेंगुलर में ये लेंथ होती है, ये ब्रेथ होती है, तो जो एरिया होता है वो लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, यानी एल इंटू बी की वैल्यू हमें पता है। इसके बाद कह रहे हैं कि आपको एक पेरीमीटर भी दिया है, तो ये रहा पेरीमीटर जिसकी वैल्यू दी हुई है 46। ये आपका एरिया था, तो एरिया था आपका 120, ये हमने लिख ही लिया है। तो पेरीमीटर क्या होता है? पेरीमीटर होता है सभी लेंथ्स का सम, और रेक्टेंगल का पेरीमीटर आप जानते हैं एल प्लस एल यानी कि टू एल और B plus B two B. तो यहाँ से जब हम कॉमन लेते हैं तो टू एल प्लस बी, आपने फॉर्मूला भी पढ़ा होगा, ये होता है हमारे पास फॉर्मूला पेरीमीटर का। तो अगर ये आपका पेरीमीटर का फॉर्मूला है, यहाँ से आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो बेसिकली हमारे पास क्या क्या है, तो अब हमने समझ लिया है कि हमारे पास है जी एल इंटू बी जो कि है वन ट्वेंटी, और साथ में है टू एल प्लस बी जो कि है फोर्टी सिक्स। यहाँ से टू को कैंसिल कर सकते हो, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। अब पूछा है लेंथ ऑफ इट्स डायगोनल। अब डायग्राम फिर से देखते हैं डायगोनल कहाँ होती है और कैसे हम इसको बना सकते हैं। तो देखिए किसी भी रेक्टेंगल में जो डायगोनल होती है ना, वो ये लेंथ होती है, ये वाली।
और क्योंकि आप जानते हैं रेक्टेंगल के ये वाले एंगल्स 90 डिग्री होते हैं तो ये पाइथागोरस ट्रिपलेट बन जाता है। अगर ये लेंथ एल है, ये बी है, तो जब आप इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं तो ये आता है under root of L square plus B square. यानी कि हमें निकालना है लेंथ का डायगोनल, डायगोनल होता है root of L square plus B square. तो यहाँ पे मैं इसका डायरेक्ट फार्मूला यूज़ करूँगा, अगर आपको भी वो याद है तो बहुत जल्दी से आपका आंसर आ जाएगा। तो बेसिकली जो हमें निकालना है, अगर आप इसको देखें, अगर आप लिख सकते हैं इस तरह से, एल प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, L square plus B square plus two L B. हमें अगर ये चाहिए, हमें अगर दोस्तों ये चीज़ चाहिए, L square plus B square चाहिए, तो हम इसको यहाँ पर रख के इसको यहाँ शिफ्ट कर सकते हैं। तो L square plus B square क्या होगा, एल प्लस बी का whole square minus two L B. तो एल प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, इसको सॉल्व कर लेंगे आगे, तो ये आ जाएगा दोस्तों एल प्लस बी हमें पता है twenty three, so twenty three का square minus two L B, तो ये हो जाएगा टू इंटू वन ट्वेंटी, तो फाइव ट्वेंटी नाइन में से टू फोर्टी चला गया और ये बन जाएगा आपके पास टू एटी नाइन। तो L square plus B square की वैल्यू ये आ गई, ये टू एटी नाइन आएगा। और आप जानते हो हमें चाहिए root of L square plus B square, तो जब आप रूट लगाओगे तो यहाँ पे भी रूट लगेगा, ये हो जाएगा रूट ऑफ टू एटी नाइन जो कि होता है सेवनटीन। तो ये आपका सेवनटीन जो है यहाँ से आंसर आ जाएगा, ठीक है। और आप इसको या तो इस वे से या फिर आप सीधे याद रख सकते हो कि जो L plus B L square plus B square का फॉर्मूला होता है वो होता है एल प्लस बी का whole square minus two L B, इससे आपका आंसर जल्दी आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आप एक तो इस वे से कर सकते हो इसको, और अगर आपको इसमें थोड़ी सी नॉलेज पाइथागोरस ट्रिपलेट्स की है तो थोड़ा काम जल्दी हो जाएगा। लेंथ है, ब्रेड्थ है, आप जानते हो कि जो डायगोनल होती है वो ये होती है, और पाइथागोरस ट्रिपलेट्स कैसे कैसे होते हैं देखो, एक होता है तीन चार पाँच, एक होता है पाँच बारह तेरह, एक होता है आठ पंद्रह सत्रह। अगर यहाँ पे ऑप्शन देखो तो ये सी ऑप्शन में सेवनटीन है, यानी कि ये जो लेंथ होगी ये जो होगी हाइपोटेन्यूज ही होगी, या तो ये पाँच हो सकती है, तेरह हो सकती है, तेरह भी हो सकती है, बिल्कुल सही है। पर अगर आप इक्वेशन से चेक करें तो आपको एक आइडिया लग जाएगा। देखिए अगर एरिया यानी कि लेंथ इनटू ब्रेड्थ वन ट्वेंटी है और साथ के साथ एल प्लस बी जो है वो ट्वेंटी थ्री है, तो अगर आप थोड़े ऑप्शंस रखें तो यहाँ से बात बन जाएगी। अगर आप तेरह लेते हो, सपोज आपने लिया तेरह, तो क्या पाँच और बारह को मिला के क्या तेईस बनता है? नहीं बनता, यानी ये वाला ट्रिपलेट कैंसिल हो गया। आप जानते हो ना three square plus four square क्या होता है, इक्वल टू फाइव स्क्वायर होता है। तो ये पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, अगर ये थ्री है, ये फोर है, तो ये फाइव होता है।
ठीक है, तो यहाँ अगर इसकी नॉलेज है तो आपका काम बहुत जल्दी हो जाएगा। आप जानते हो कि या तो थर्टीन हो सकता है, सेवनटीन हो सकता है, ये दोनों पाइथागोरस ट्रिपलेट होते ही नहीं है, ये हाइपोटेन्यूज हो ही नहीं सकते कभी भी, है ना। जैसे कि एक और होता है बीस, इक्कीस और ट्वेंटी नाइन, और ये भी एक आपका पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है, यानी ट्वेंटी नाइन हाइपोटेन्यूज हो सकता है, डायगोनल हो सकता है, क्योंकि डायगोनल क्या है, डायगोनल हाइपोटेन्यूज है, यानी कि अब ये तो हो नहीं सकता। तो अगर आप ये रखोगे आठ और पंद्रह, तो यहाँ से आपको रखने पे देखो ये तेईस भी मिल गया, और यहाँ पे भी रखोगे पंद्रह और आठ तो एक सौ बीस मिल गया। इसका मतलब इसमें कुछ सोचना ही नहीं है, यहाँ आपको सीधा टिक करना है कि पेरीमीटर जो है इतना है और एरिया इतना है, तो आठ और पंद्रह ये लेंथ हो गई, ये ब्रेथ हो गई, तो फिर सत्रह ही आंसर हो सकता है। तो ये अगर आपका क्लियर है तो आप इस वे से इसको सॉल्व कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं। आगे है आपके पास एजेस का क्वेश्चन। ये कह रहे हैं कि अभी की अगर बात करें अनिल की एज, ठीक है, तो इसका मैं सीधा ट्रिक पे आता हूँ। अगर अभी की बात करें तो यहाँ पे अनिल है और यहाँ पे पूर्वी है। ये मैंने पूरा एक मैराथन लिया था एजिस पे, आप पूरा वीडियो देख सकते हैं, फिफ्टी फाइव मिनट्स का शायद वीडियो है, उसमें आपको पूरी कहानी एजिस की क्लियर हो जाएगी। फिलहाल यहाँ पर मैं वही पैटर्न, वही शॉर्टकट डिस्कस कर रहा हूँ। तो अनिल 1.5 टाइम ज़्यादा है पूर्वी की एज से। अगर पूर्वी वन है तो अनिल 1.5 होगा, यानी अगर इसको डिवाइड करें टेन से तो ये हो जाएगा थ्री बाय टू और ये हो जाएगा वन। अब दोनों साइड अगर टू से मल्टीप्लाई करें तो ये टू से टू कैंसिल, इसका मतलब अनिल और पूर्वी का जो एज का रेशो है वो है थ्री इस टू टू। तो सबसे पहली चीज़ तो यही लिखनी है कि अनिल और पूर्वी इनका जो एज का रेशियो है, अगर आपको ये पता है कि 1.5 का मतलब थ्री बाय टू होता है तो आप सीधा यहाँ थ्री लिखिए, ये सीधा यहाँ टू लिखिए, ये हो जाएगा जीरो, यानी कि आज की बात। फिर कहता है आठ साल के बाद, आठ साल के बाद यानी कि यहाँ पे लिखेंगे प्लस एट, कितना रेशियो बन जाएगा, पच्चीस और अठारह बन जाएगा। अब देखिए अगर आठ साल यहाँ बढ़ रहे हैं तो फिर यहाँ पे भी तो आठ ही का डिफरेंस होना चाहिए ना, पर अगर आप डिफरेंस देखोगे तो यहाँ सोलह का है और यहाँ बाईस का है, यहाँ आठ का है, तो ये डिफरेंस सेम नहीं है। वर्टिकल डिफरेंस यहाँ अगर सेम है तो भाई यहाँ पे भी तो सेम होना चाहिए रेशो में। तो अगर ये सेम नहीं है तो इसको सेम कैसे करते हैं, उसके लिए हम क्या करते हैं, इनका हॉरिजॉन्टल डिफरेंस लिखते हैं। जैसे तीन और दो का हॉरिजॉन्टल डिफरेंस एक है, पच्चीस और अठारह का हॉरिजॉन्टल डिफरेंस कितने का है, सात का है। तो इस एक को, इस एक को सात से मल्टीप्लाई करें और इस सात को एक से, यानी इसको तो एक ही से मल्टीप्लाई करना है और इनको करना है सात से, क्योंकि इस एक का मतलब इन दोनों को सात से करना है। तो अब आपके पास जो नया रेशियो आएगा तो वो मैं यहीं पर डायरेक्ट लिख रहा हूँ, ट्वेंटी वन और फोर्टीन आ जाएगा।
ट्वेंटी वन और यहाँ पे क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। और क्योंकि वन से मल्टीप्लाई किया है तो ये रेशियो सेम ही रहेंगे। तो अब देखिए क्या रेशो वाइज कुछ बात बनी। देखिए यहाँ पे चार का गैप है तो यहाँ भी चार का, और ये गैप यहाँ पे आठ का है। हाँ, इसका मतलब ये दोनों गैप अब सेम है। तो अब देखिए आठ साल की वैल्यू कितनी आ गई, चार। चार यूनिट्स आठ साल की वैल्यू है भाई, आठ साल की वैल्यू है चार यूनिट्स। तो एक यूनिट की वैल्यू कितने होंगे, दो साल होंगे। अब पूछा क्या है, पूर्वी की प्रेजेंट एज। भाई पूर्वी की प्रेजेंट एज कौन सी है, तो पूर्वी की प्रेजेंट एज ये है मेरे दोस्त फोर्टीन। तो एक यूनिट की वैल्यू दो साल है, तो भाई चौदह यूनिट की वैल्यू अट्ठाईस साल होगी कि नहीं, चौदह इंटू दो अट्ठाईस साल। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी। ठीक है, इस वे से करना है। अगला क्वेश्चन है आपका सिंप्लीफिकेशन का। तो यहाँ पे आप डायरेक्ट करोगे फोर्टी नाइन बाय टेन, इसको लिख सकते हो फोर पॉइंट नाइन, क्योंकि अगर एलसीएम निकालने बैठे तो बहुत टाइम लग जाएगा, तो रफली इसको कर लेंगे। थ्री बाई इलेवन अगर इसको डिवाइड करोगे तो zero point two twenty eight से चला जाएगा, और सीधे सीधे डिवाइड करो थ्री को इलेवन से, तो इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, एट जीरो बचेगा, तो पॉइंट टू सेवन के आसपास। इसके बाद सेवन को फिफ्टीन से, तो फिफ्टीन जीरो पॉइंट आएगा, फिफ्टीन फोर ज़ा सिक्सटी, टेन बचेगा तो ये आएगा पॉइंट फोर सिक्स। अगर इनको देखेंगे ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन और फोर्टी सिक्स, देखो ये तो फोर पॉइंट नाइन है, तो फोर पॉइंट नाइन से आंसर ज़्यादा होगा, तो देखो ये नहीं हो सकता, ये फोर पॉइंट टू है तो ये भी नहीं हो सकता, ये भी नहीं हो सकता, सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा, तो यहाँ से आप आंसर सीधा टिक कर सकते हो बिना इसको सॉल्व करें। वैसे सत्ताईस और छियालीस कितना होता है, तो ये होता है सेवेंटी थ्री, तो पॉइंट सेवन थ्री और फोर पॉइंट नाइन में ऐड भी कर लोगे तो ये आपका फाइव पॉइंट सिक्स थ्री के आसपास आएगा, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तो इसको जल्दी सॉल्व करने के लिए सीधा डिवाइड करो और अप्रोक्सीमेशन में पहुंच जाओ, जल्दी आप टिक कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके पास पांच पैकेज हैं, तो सबसे पहले इनको लिख लेते हैं। ये क्वेश्चन आपका वेटेड एवरेज का है, जो कि मैंने एवरेज की लेटेस्ट क्लासेस में डिस्कस किया है, आप अच्छे से देख सकते हो थर्ड और फोर्थ सेशन में शायद, तो आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। फाइव पैकेज है आपके पास। फर्स्ट पैकेज 500 केजी है, ठीक है, तो फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ। थोड़ा सा परसेंटेज का यूज किया है। तो देखिए फर्स्ट पैकेज है कितना, 500 केजी। सेकेंड पैकेज 50% ज़्यादा है, 500 का 50% 250 ज़्यादा होगा, तो 750 हो गया, ठीक है। Weight of the third package whose weight is forty percent, forty five percent higher than the first package weight. तो कह रहे हैं कि जो फर्स्ट वाला है उससे 45% ज़्यादा, तो फर्स्ट वाले का 45% निकाल सकते हो, या चाहे तो ऐसे निकालो या डायरेक्ट कर लो। तो 45% ज़्यादा है, इसका मतलब 500 में ये आपका हो जाएगा फोर्टीन टू फाइव दो सौ और दो सौ पच्चीस, है ना।
आ, या 225 और 500, तो ये हो जाएगा आपका 725, है ना। मैंने क्या किया, इसका 45% निकाल के 500 में ऐड कर दिया, क्योंकि फर्स्ट से 45% ज़्यादा का है, ठीक है। आगे चलते हैं, फोर्थ की बात कर रहा है, फोर्थ कितना है, the fourth package at 360 KG, यानी कि फोर्थ वाला जो है वो 360 केजी है, is 60% lighter than the fifth package. तो बहुत ध्यान से करेंगे, जो 360 है ना वो 60% लाइटर है फिफ्थ से, इसका मतलब ये 60% की वैल्यू है, तो अगर हमें फिफ्थ का निकालना है तो वो 100% की वैल्यू होगी, यानी कि ये हो जाएगा 6, तो ये हो जाएगा आपके पास में, देखिए जो फोर्थ पैकेज है वो 60% लाइटर है इससे, इसका मतलब जो ये 60% लाइटर है तो ये हो गया आपके पास में 600। अब देखिए क्या पूछा है उसने, अब उसने बोल, बोला है कि इसका सबका एवरेज वेट निकालो, तो एवरेज वेट आप या तो ऐसे निकाल सकते हो कि इन सबको, इन सबका एवरेज निकालो, अगर इनका सबका एवरेज नहीं निकालना तो एक मेथड जो हमने अपने वीडियोस में भी डिस्कस किया था, एलिगेशन मिक्सचर में भी और साथ ही साथ एवरेज में भी, तो वो मेथड हम यहाँ पे लगा सकते हैं जो कि है आपका डेविएशन से, है ना, डेविएशन से निकाल सकते हैं। कैसे, तो एक ऐसा नंबर एवरेज मानिए जो आपको लगता है कि सब में है, तो 500 सभी में है, ठीक है, और इन सब का डिफरेंस लिखिए, जैसे 500 से 500 का डिफरेंस 0 है, फिर 750 में ये एक्स्ट्रा डिफरेंस भी 250 का है, 725 में ये ही एक्स्ट्रा डिफरेंस आपका 225 का है, 360 में ये डिफरेंस कम है 140, और 600 में ये 100 फिर से ज़्यादा है, और ये सारा डिफरेंस 5 वेट्स का है, 5 पैकेजेस का है, तो इन सबको 5 से डिवाइड करेंगे तो जो भी यहाँ एक्स्ट्रा मिलेगा वो 5 पैकेजेस में डिवाइड हो जाएगा। ये कॉन्सेप्ट है। अब इसको ऐड कर लेंगे, कितना आ गया देख लीजिए। तो अगर आप इसको ऐड करते हो तो आपके पास 240 और एक सौ, दो सौ पचास और 140, तो ये बन जाएगा आपके पास में 110, है ना। अ, इसका डिफरेंस अगर लेंगे 110 और 225 ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा 235, और 100 और ऐड करेंगे तो आपका बन जाएगा ये, देखिए इन दोनों का डिफरेंस, अ, 110 और ये हो जाएगा, तो ये बन जाएगा आपका 335, 335 और 100 वही 435, तो 435 टोटल हो गया। इसको 5 में डिवाइड करेंगे तो फाइव एट ज़ा फोर्टी और एटी सेवन, यानी कि 500 से 500 से 87 ज़्यादा, यानी कि इनका एवरेज कितना हो जाएगा 587 के जी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, क्योंकि कैलकुलेटिव है तो थोड़ा ध्यान रखना है। पहले परसेंटेज से इस डेटा को चेंज कर दिया और उसके बाद हमने डायरेक्ट वेटेड एवरेज लगा के इसको सॉल्व किया है। अगला क्वेश्चन सिंपल है, सिंप्लीफिकेशन का है, सॉल्व कर लेंगे। 38% ऑफ दिस, तो देखिए यहाँ पे आपको इसकी वैल्यू निकालनी है, तो पहले ही देख लीजिए कि ये इधर चला जाएगा, ये इधर आ जाएगा, तो 38%, अब इसको लिखने की जरूरत ना पड़े, इसको आप समझ जाइए, परसेंटेज से दो जीरो कटेंगे, क्यों? क्योंकि जब आप इसको इस तरह से लिखोगे तो यहाँ पे फोर्टी फाइव हंड्रेड, ये दो ज़ीरो इनकी मैं बात करूँ तो परसेंटेज से दो ज़ीरो चले गए, फोर्टी एट फोर्टी फाइव और थर्टी एट को मल्टीप्लाई करना है और साथ में माइनस करना है वन सिक्स फोर ज़ीरो को, और ये बन जाएगा आपका पच्चीस परसेंट ऑफ जो भी पूछा है। तो पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, मल्टीप्लाई करके कितना आता है वो देख लेते हैं। तो फोर्टी फाइव एट ज़ा, भाई फोर्टी फाइव एट ज़ा कर सकते हैं। फोर्टी एट ज़ा होता है थ्री ट्वेंटी और फाइव एट ज़ा होता है फोर्टी, तो फोर्टी फाइव एट ज़ा हो जाएगा थ्री सिक्सटी, तो बिल्कुल ठीक है, सिक्सटी ज़ीरो आ गया, थर्टी सिक्स यहाँ आ गया। फोर्टी फाइव थ्री ज़ा, फोर्टी थ्री ज़ा होता है एक सौ बीस और पंद्रह, वन थर्टी फाइव। अब वन थर्टी फाइव में हमारे पास थर्टी सिक्स एक्स्ट्रा भी था, तो ये बन जाएगा दोस्तों वन सेवेंटी वन, तो ये बन जाएगा one seven one zero minus one six four zero. कितना डिफरेंस रहा, सेवेंटी का डिफरेंस रहा है ना। एक सौ दस में से चालीस चले गए, मेरे ख्याल से इतना ही, ऐसा ही कुछ रहा है बिल्कुल। और ये पच्चीस परसेंट की वैल्यू है भाई, यानी कि x का ये वन फोर्थ है, तो x इधर जाके फोर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सेवेंटी इंटू फोर आंसर हो जाएगा आपका टू हंड्रेड एंड एटी। तो इसको भी डायरेक्ट करना है। अगला क्वेश्चन, बहुत नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ को डिवाइड किया हुआ है A B C D A B C में, और अब तीन रेशो इक्वल है, तो सबसे पहले हमें इक्वेशन लिखनी है और ए का शेयर बताना है। तो सबसे पहली चीज़ सिक्स हंड्रेड रुपीज़ को डिवाइड किया गया है, तो सिक्स हंड्रेड रुपीज़ को हम ऐसे लिख सकते हैं कि भाई ये सिक्स हंड्रेड का मतलब है A plus B plus C, ये हो जाएगा आपके पास सिक्स हंड्रेड, ठीक है। और अब हमें इन सबको एक ही फॉर्म में लेके आना है, तो कहते हैं forty more than two by five of A, तो two by five of A plus forty और two by seven of B plus twenty, और यहाँ पे nine by seventeen of C से टेन ज़्यादा, तो ये तीनों इक्वल हैं। अब देखिए ए तो ए रहेगा, बी को ए की टर्म में लेके आ सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो अगर आप बी को ए की टर्म में लाना चाहते हो तो ये ट्वेंटी यहाँ आ जाएगा, तो ये माइनस ट्वेंटी, तो आप लिख सकते हो two by five A plus twenty is equals to two by seven of B. अब अगर बी निकालना चाहते हैं तो सेवन और यहाँ आ जाएगा, तो ये बन जाएगा seven by two, two by five A plus twenty. तो ये बी है, ये आपका ये हो जाएगा। अब ऐसे ही बी जो है आपका आ, ये हो जाएगा। इसके बाद अब आते हैं ए और सी में, ए और सी में तो nine by seventeen C plus ten equal to two by five A plus forty. तो अब यहाँ पे देखिए ए शेयर, ए का शेयर पूछा है, तो अब हमें सी को ए के टर्म में लाना है, तो ये दस यहाँ पहुंच जाएगा पहले, तो two by five A plus thirty, और ये हो जाएगा नाइन बाय सेवनटीन सी। ठीक है, अब अगर सी निकालेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा सेवनटीन बाय नाइन और यहाँ पे हो जाएगा two by five A plus में थर्टी। तो दोस्तों ये सी ए के फॉर्म में आ गया, यहाँ पे बी ए के फॉर्म में आ गया था। अब जो जो हमारे पास फॉर्म में आया है बस उसको छोड़ के बाकी हम रब कर रहे हैं ताकि हम इसको डायरेक्टली यूज़ कर पाएँ। और क्योंकि हमें थोड़ी सी स्पेस यहाँ पे चाहिए तो हम इसको हटा देते हैं अभी के लिए। चलिए इसको लिखते हैं, तो ए तो ए ही रहेगा। आ, बात करते हैं बी की, तो भाई बी है, इसको अगर मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा आपका फोर्टीन बाय टेन, अच्छा टू से टू कैंसिल ही हो जाएगा, तो ये बन जाएगा, अगर आप इसको मल्टीप्लाई करते हो अंदर तो this will be seven by five times A, और ये सेवन बाय टू से अंदर जाएगा तो ये बन जाएगा सेवेंटी, क्योंकि ये टू टेन टाइम्स जाएगा तो सेवन टेन ज़ा सेवेंटी, तो भाई ये बन जाएगा बी की वैल्यू। तो यहाँ आप लिख सकते हो कि seven by five A plus seventy. Similarly अगर यहाँ थोड़ा सॉल्व करें तो यहाँ कैंसिल तो नहीं हो रहा है, लेकिन चलिए जो भी है ट्राई करते हैं। सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर और यहाँ पे फोर्टी फाइव, तो सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर और ये forty five A plus seventeen by nine, तो सेवनटीन थ्री ज़ा five hundred ten by nine, तो ये थ्री से जा सकता है ज़्यादा से ज़्यादा, तो ये हो जाएगा वन सेवेंटी बाई थ्री। ठीक है जी, वन सेवेंटी बाई थ्री, तो यानी कि इसको लिखा जा सकता है thirty four A by forty five plus one seventy by three. तो ये ए है, ये बी है और ये आपका सी है, और ये टोटल कितना है 600। अब हम इस सबको हटा देते हैं और इनको आके सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, क्योंकि अब हमें सिर्फ ए की वैल्यू निकालनी है, तो ये सॉल्व करना पड़ेगा क्योंकि इसमें और कोई ऑप्शन नहीं है हमारे पास, रेशियो दिया हुआ है और ए की वैल्यू चाहिए। अगर ऑप्शन भी उठाएंगे तो भी काफ़ी आपको समय लग जाएगा इक्वेशन को सेटिस्फाई करने में। ठीक है, तो सॉल्व कर लेते हैं इसको आगे। तो अगर इसको सॉल्व करेंगे तो ए वाले पहले इकट्ठे करते हैं, तो A plus seven by five A plus thirty four A by forty five plus, अब ये आपके पास सेवेंटी है और ये है वन सेवेंटी बाई थ्री और ये है छः सौ। ठीक है जी, अब ए वाले इकट्ठे करिए, बाकी सबको यहाँ भेजिए, तो छः सौ में से सेवेंटी चले गए तो बचे फाइव थर्टी, फाइव थर्टी में से वन सेवेंटी बाई थ्री को माइनस करना है। यहाँ अगर देखेंगे एलसीएम लेंगे तो ये आएगा फोर्टी फाइव, तो ये आएगा फोर्टी फाइव, तो forty five times A, nine seven ज़ा फाइव, नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, नाइन सेवन ज़ा सिक्सटी थ्री ए और थर्टी फोर ए। इसको सॉल्व करेंगे तो three three nine one five nine zero minus one seventy बाय थ्री, इनको सॉल्व करें तो ये बनेगा आपके पास में तीन चार सात और पाँच बारह, चार छः दस और चार चौदह, one forty two A by forty five. यहाँ से सॉल्व करेंगे तो ये फिफ्टीन आ जाएगा और यहाँ अगर इसको सॉल्व करें, देखें इसको कितना आएगा, ये आपके पास में ठीक है, तो इसको देखेंगे ज़ीरो, ये हो गया टू और ये हो गया वन फोर टू ज़ीरो, तो ये आपके पास में आ गया one four two zero into fifteen और ये है आपका वन फोर्टी टू ए। तो वन फोर्टी टू से ये कैंसिल टेन टाइम्स, तो ए की जो वैल्यू आएगी मेरे दोस्त वो आएगी वन हंड्रेड एंड फिफ्टी, जो कि है ऑप्शन बी। तो काफ़ी कैलकुलेटिव है क्वेश्चन, बट इसको आप फर्स्ट गो में मत करिएगा, इसको सेकंड गो में करिएगा जब सारे बाकी सारे क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर लें। लास्ट क्वेश्चन है इस सीरीज का, ट्वेल्व बॉयज हैं, फिफ्टीन गर्ल्स हैं, कितने वे से हम ग्रुप बना सकते हैं जिसमें कि दो बॉयज और थ्री गर्ल्स हों। तो बेसिकली हमें ग्रुप बनाने हैं तो लोगों को सेलेक्ट करना पड़ेगा और सेलेक्ट करने के लिए हम क्या लगाते हैं, कॉम्बिनेशन। तो बारह में से दो बॉयज चाहिए तो ट्वेल्व, और पंद्रह में से तीन गर्ल्स चाहिए तो पंद्रह सी थ्री। इसको सॉल्व कर लेंगे। आप जानते हैं कि ट्वेल्व सी टू का मतलब होता है ट्वेल्व से दो पीछे जाना, तो ट्वेल्व इंटू ग्यारह बाय दो इंटू वन, और पंद्रह से तीन पीछे जाना, पंद्रह चौदह और तेरह और ये तीन, तो तीन और दो और एक, दो से चला गया तो ये सिक्स हो गया, सिक्स से थ्री और टू चला गया, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बार चेक कर लेते हैं, लास्ट में ज़ीरो आएगा क्योंकि फाइव भी है और इन इसके अंदर टू भी है, तो ये बिल्कुल ठीक है। आगे इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो देखो वन फाइव ज़ा फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ये तो ठीक है, तो इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, eleven into fifteen into fourteen into thirteen, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो देखिए ये हो जाएगा one sixty five, thirteen four ज़ा फिफ्टी टू होता है, थर्टीन फोर ज़ा आपका फिफ्टी टू होता है और फोर्टीन थ्री ज़ा भी फोर्टी टू होता है। अगर थर्टीन से करें तो थर्टीन फोर ज़ा फिफ्टी टू और थर्टीन और फाइव वन एट्टी टू, तो one sixty five into one eighty two होता है। इसको अगर आप थोड़ा सॉल्व करें तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, ये ज़ीरो आ ही रहा है। इसके बाद टू फाइव ज़ा टेन, तो इसके बाद इन दोनों को करेंगे तो फाइव एट ज़ा फोर्टी, फोर्टी और सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, फिफ्टी टू और एक फिफ्टी थ्री, तो लास्ट में थ्री आ रहा है, यानी कि ये आ गया सेकेंड लास्ट यूनिट ये देख लिया, तो ये आंसर हो जाएगा आपका option A, that is three double zero three zero. तो दोस्तों ये था आज का सेशन जिसमें हमने Cognizant क्वांट फर्स्ट के एक्चुअल पेपर्स के क्वेश्चन हमने देखे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सेशन में मज़ा आया।